सरकारी नौकरियों की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंडे को दबा लें नमस्काल दोस्तों स्वागत है आप सभी का वेंपैरहब.com के अप्षिसे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों हम आपके लिए रोज सरकारी नौकरियों से संबंधित वीडियोज लेकर आते हैं जिसमें आई हुई नौकरियों के बारे में जानकारी देते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे नेशनल हेल्थ मिसन हर्याना में निकली ही वेकेंसी के बारे में दोस्तों इस vacancy के लिए post का नाम health officer है, eligibility BMS degree है, location पंचकुला हर्याना है, last date 10 December 2017 है, age limit maximum 55 years है, और इसके official website www.nrhmharyana.gov.in है चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं vacancy details के बारे में, यहां total vacancy 55 है और post का नाम health officer है दोस्तों district wise vacancy की बात करें तो मिवाद के लिए 20 post है, पलवल के लिए 15 post है, पानिपत के लिए 10 post है, और यमुना नगर के लिए 10 post है, अब बात कर लेते हैं eligibility के बारे में इसके लिए सैक्षिक योगेता किसी मानेता प्राप्त institute या इन्वर्सिटी से regular B.A.M.S की डिग्री रखी गई है दोस्तों यहां वेतनमान के रूप में चुने हुए आवेदुकों को 25,000 रुपए प्रती महिने दिया जाएगा अब बात कर लेते हैं age limit के बारे में medical officer के post के लिए maximum age limit 42 years और account assistant के लिए 55 years निधायत किया गया है दोस्तों इस vacancy के लिए selection process interview पे based है चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं आवेदन प्रकेरिया के बारे में दोस्तों यदि आप इस post पर आवेदन करने के इच्चुक हैं तो आपको हमारे website पे जाना होगा हमारे website का link आपको वीडियो के description में मिर जाएगा दोस्तों आप अपने आवेदन पत्र के साथ relevant documents की sale पर tested photocopy को 10 December 2017 से पहले screen पे show कर रहें पते पर भेज सकते हैं चलिए दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसके notification और form fill up के बारे में उसके लिए आपको click here for recruitment notification और application form पी click करना होगा देखिए दोस्तों ये notification का page खुल गया है इसको आप पहले अच्छे से पढ़ लें और ये रहा हमारा application form दोस्तों notification को अच्छे से पढ़ने के बाद application form के सारे details को अच्छे से fill up करके इसको समय से आप submit कर दें दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको form fill up का process समझ में आ गया होगा इस वीडियो में आपको इस vacancy से सम्बंदित सारे जनकारी दे दिये अगर फिर भी आपको कोई doubt रह गया है तो आप comment करके पूछ सकते हैं अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें comment करें अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा share करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें धन्यवाद